दोस्तों आपने देखा होगा कि आप जिस टॉपिक पर वीडियो बनाते हैं तो आपका व्यूज़ नहीं आता है, वही 10, 5, 50 व्यूज़ पर रुक जाता है। लेकिन अगर उसी टॉपिक पर कोई दूसरा यूट्यूबर वीडियो बना देता है और उसके वीडियो पर व्यूज़ बहुत ज़्यादा आता है, तो ऐसे में आप कंफ्यूज रहते हैं कि आखिर हमने ऐसी कौन सी बड़ी गलती कर दी। यही सेम टॉपिक हमने बनाया था, यही सेम टाइटल हमने रखा था, लेकिन हमारे वीडियो पर व्यूज़ नहीं आया और दूसरे की वीडियो पर व्यूज़ आ गया। यहाँ पर गलती रह जाती है video upload करने के तरीके में, क्योंकि video upload करने का तरीका दोनों लोगों का अलग अलग होगा। वो बंदा किसी और तरीके से video upload करता है और आप किसी दूसरे तरीके से video upload करते हो। मैं अपनी बताऊं तो मेरा एक वीडियो देखिए आप, 3 वीक पहले मैंने अपलोड किया है जिस पर 44,000 व्यूज़ है, आप ध्यान से देखिएगा। दूसरा वीडियो मैंने 13 दिन पहले अपलोड किया है जिस पर 41,000 व्यूज़ है। तो अभी के टाइम पे आप देखेंगे कि मैं video upload कर रहा हूँ तो मेरे काफ़ी अच्छे व्यूज़ आ रहे हैं। चलिए मैं आपको दिखा दूँ। यहाँ आप देख सकते हैं 18 घंटे में 228 व्यूज़ हैं और ये वीडियो भी जल्दी से बूस्ट होगा और इस पर भी व्यूज़ बढ़ेगा। अब मैं आपको बताऊंगा कि आपको video upload कैसे करना चाहिए जिससे आपके वीडियो पर लॉन्ग टाइम तक व्यूज़ आता रहेगा। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि आपके पास मोबाइल में 3 एप्लीकेशन होने चाहिए, 3 ऐप ऐसे होने चाहिए जिनकी मदद से ही आप अपने YouTube पर वीडियो को अपलोड करेंगे। सबसे पहला तो आपके चैनल जो है मोबाइल में YouTube application होना चाहिए जो आपके ऑलरेडी होगा। दूसरा YT studio जो आपके फ़ोन में ऑलरेडी होगा, नहीं है तो इसे प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लो जिसका नाम है YT studio. आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं ये वाला YT studio है, प्ले स्टोर पर सर्च करोगे आ जाएगा। यूट्यूबर हैं तो ये आपके पास होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। नंबर 3, आपके पास क्रोम ब्राउज़र होना चाहिए। क्रोम ब्राउज़र अगर आपके फ़ोन में नहीं है तब भी आप वो सारा काम नहीं कर सकते जो मैं आपको अभी बताने वाला हूँ। अब आपके फ़ोन में ये 3 ऐप हैं, उसके बाद चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले video upload करने के लिए आप यूट्यूब पर जाते हैं। सबसे पहले आप video upload करने के लिए यूट्यूब पर आते हैं। यहाँ आने के बाद आप सिंपली प्लस आइकन पर क्लिक करते हैं और अपलोड ए वीडियो पर क्लिक करके वीडियो को अपलोड कर देते हैं। लेकिन आपको बता दें कि वीडियो तो आपको यहीं से अपलोड करना है, लेकिन video upload करने से पहले आपको कुछ चेंजेस करने हैं अपने चैनल के अंदर। चलिए वो करते हैं। उसके लिए आपको क्रोम ब्राउज़र ओपन करना पड़ेगा। जैसे ही आप देख सकते हैं स्क्रीन पर मैंने क्रोम ब्राउज़र ओपन किया है और यहाँ पर आपको एक लिंक लिखना है, जैसे कि स्टूडियो लिखना है आपको, studio.youtube.com इस तरीके से आपको लिख लेना है। जैसे ही आप यहाँ पर लिखेंगे आपके सामने studio.youtube.com का पेज खुल जाएगा। अगर आपके सामने ये पेज डायरेक्ट नहीं खुलता है तो मैं आपको एक तरीका बता दूं। आपको यहाँ सिंपली लिखना है youtube.com। youtube.com लिखेंगे। youtube.com लिखने के बाद कुछ इस तरीके से इंटरफेस आएगा जैसे कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं। इसके बाद आपको 3 डॉट पर ऊपर क्लिक करना है और आपको डेस्कटॉप साइट इनेबल कर लेना है। ये देख सकते हो आप, डेस्कटॉप साइट आपको लिखा हुआ आएगा, यहाँ पर डेस्कटॉप साइट आपको टिक कर देना है। उसके बाद आपका यूट्यूब कुछ इस तरीके से खुलेगा जैसे कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं।
यहाँ देखिए आपका जो चैनल का लोगो आ रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ आपको एक YT studio का देखिए ऑप्शन दिखेगा। ये देखिए YT studio, YouTube studio. तो जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे आपका studio.com यहाँ पर खुल जाएगा। तो जैसे ही ये खुल जाता है उसके बाद आपको सिंपली देखिए नीचे चले जाना है। नीचे जाएंगे और यहाँ पर आपको देखिए एक सेटिंग का बटन आपको दिखाई दे रहा है, ये आप ध्यान से देखिएगा। इस सेटिंग बटन पर आपको क्लिक करना है। सेटिंग बटन पर क्लिक करने के बाद आपके सामने देखिए channel setting, general setting, upload default, ये ऑप्शन खुलते हैं। अब आपको सबसे पहले यहाँ चैनल पर क्लिक करना है। चैनल पर क्लिक करने के बाद आपके सामने देखिए यहाँ बेसिक, एडवांस और फीचर एलिजिबिलिटी खुल जाता है। यहाँ सबसे पहले आपको बेसिक इन्फॉर्मेशन पर क्लिक करना है और यहाँ कंट्री ऑफ रेजिडेंस पर क्लिक करना है। यहाँ आप अपनी कंट्री लगा सकते हैं जहाँ से आप बिलोंग करते हैं। मैं इंडिया से हूँ, मैंने इंडिया लगा रखा है। आप ध्यान से देखेंगे तो आपके चैनल में यहाँ इंडिया नहीं लगा होगा। आप जाकर सबसे पहले यहाँ पर इंडिया ज़रूर लगाइए, अगर लगा है तो अच्छी बात है। उसके बाद आपको नीचे एक कीवर्ड का ऑप्शन आता है, इसमें लिखा हुआ है कि आप देखिए कॉमा स्प्रेडिंग वैल्यू, कॉमा लगाकर आप जो है चेंज कर सकते हैं कीवर्ड के लिए। तो आपको यहाँ पर कुछ कीवर्ड डाल देने हैं। जैसे कि मैं YouTube tips के ऊपर वीडियो बनाता हूँ तो मैंने यहाँ कुछ कीवर्ड डाल रखे हैं। सबसे पहले अपने चैनल का नाम लगा रखा है। उसके बाद देखिए कोई सर्च करता है यूट्यूब पर kapil bhai की वीडियो, तो मैंने ये भी एक कीवर्ड लगा रखा है। उसके बाद मैंने यूट्यूब टिप्स लगा रखा है, how to grow on YouTube लगा रखा है, सब्सक्राइबर कैसे बढ़ाएँ, व्यूज़ कैसे बढ़ाएँ, और कुछ सिमिलर चैनल के नाम डाल रखे हैं। जैसे कि मेरे सिमिलर टॉपिक पर कौन कौन वीडियो बनाते हैं, जैसे कि मनोज दे हैं, टेक चैम्पियन सपोर्ट हैं, टेक्निकल योगी हैं, तो इस टाइप के जो चैनल हैं उनके नाम भी मैंने यहाँ पर डाल रखे हैं। तो इस तरीके से आपको भी अपनी कैटेगरी वाले टैग रखने हैं। अब आप कहेंगे कि हमारे वीडियो से इसका क्या मैटर है। सबसे पहले आपको बता दें कि जो आप वीडियो में टैग लगाते हैं उससे आपका वीडियो सर्च में जाता है, लेकिन जो आप यहाँ पर टैग लगाते हैं यहाँ से आपका वीडियो रिकमेंडेशन में जाता है, क्योंकि आपके चैनल के टैग हैं, आपका चैनल किन लोगों के पास रिकमेंड होना चाहिए यूट्यूब इसी चीज़ से डिसाइड करता है। तो यहाँ पर आपको ये टैग ज़रूर लगाने हैं। उसके बाद आपको जाना है, ये बराबर में एक ऑप्शन है एडवांस सेटिंग का। यहाँ जाने के बाद आप नीचे जाएंगे तो यहाँ पर देखिए आपका यस पे अगर क्लिक है, यहाँ पर पूछ रहा है कि आप बच्चों के लिए वीडियो बनाते हो या फिर नहीं। अगर आपका यस पर टिक है तो समझ लो आपने सेट कर रखा है कि आपका वीडियो बच्चों के पास ही जाएगा। बच्चों के पास का मतलब है कि जिनके ईमेल आईडी में एज जो है कम है, जिनकी ईमेल आईडी में एज कम है, उनके पास ही ये वीडियो जाएगा। लेकिन अगर आप यहाँ नो पर क्लिक किए हैं तो नो पर क्लिक करके अगर आप वीडियो को अपलोड करते हैं तो आपका वीडियो की रीच ज़्यादा पहुँचेगी, ज़्यादा लोगों के पास आपका वीडियो शो करेगा। तो यहाँ पर आपको नो पर क्लिक करना है। अगर आप वास्तव में बच्चों के लिए कंटेंट बनाते हैं तो आप यस पर क्लिक करें, ध्यान रखने वाली बात है। इसके बाद आप नीचे जाएंगे। नीचे जाने के बाद आप यहाँ पर ध्यान से देखेंगे एक आपको ऑटोमेटिक कैप्शन का ऑप्शन मिलेगा। आपको पता है कि आज के समय में कैप्शन कितना ज़्यादा काम करता है। या सिंपली कैप्शन पर आपको क्लिक ज़रूर कर देना है, क्योंकि कीवर्ड जो आप वीडियो में डालते हो वैसे ही कीवर्ड आपके वीडियो में बोलने में भी होते हैं, जो ऑडियो होता है। तो ऑडियो के कीवर्ड से भी यूट्यूब जो है सर्च करता है आपकी वीडियो के लिए। आप यूट्यूब पर एक प्रैक्टिकल करके देखना, कोई भी सॉन्ग आपका, कोई भी सॉन्ग लेना, उस सॉन्ग के बीच की लाइन आप सर्च करना, वो टाइटल में कीवर्ड में कहीं नहीं लिखी होगी, उसके बाद भी वो सॉन्ग यूट्यूब पर सर्च में आ जाता है। वो कहाँ से आता है? कैप्शन से, क्योंकि कैप्शन को यूट्यूब बहुत जल्दी कैच करता है आज के समय में। तो आपको ये ऑटोमेटिक कैप्शन को ऑन कर देना है। इसके बाद आपको फीचर एलिजिबिलिटी का एक ऑप्शन है, इस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ आप देख सकते हैं आपके सामने ये तीनों स्टेप इनेबल होने ज़रूरी है। अगर आपके ये तीनों स्टेप इनेबल नहीं है तो आपका वीडियो पर थंबनेल नहीं लगेगा, आपके वीडियो की लिमिट, अपलोड लिमिट 15 मिनट से ज़्यादा नहीं होगी, आप डेली के ज़्यादा video upload नहीं कर सकते। तो इसलिए आपको ये तीनों स्टेप इनेबल कर लेना है एक एक करके। इसे बोलते हैं हम चैनल वेरिफिकेशन, तो इसको आपको ऑन कर लेना है। इसके बाद आपको देखिए एक अपलोड डिफ़ॉल्ट का ऑप्शन मिलता है, सिंपल आपको इस पर क्लिक करना है, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। यहाँ पर आपको देखिए टाइटल का एक ऑप्शन मिलता है। टाइटल आप प्रत्येक वीडियो का अलग अलग रखेंगे तो इसलिए आपको छेड़छाड़ नहीं करनी है। सेकंड आता है यहाँ डिस्क्रिप्शन। तो डिस्क्रिप्शन में यहाँ पर देखिए क्या करना है आपको। आप अपने यूट्यूब से वीडियो को अपलोड करते हैं, वहाँ भी डिस्क्रिप्शन आपको डालना है, लेकिन कोई सोशल मीडिया वगैरह के लिंक होते हैं तो आप यहाँ से भी ऐड कर सकते हैं। एक साथ बाकी सारे वीडियो में सब में ऐड हो जाएंगे जितने भी आप आगे से अपलोड करेंगे। इस ऑप्शन में आपको नीचे एक ऑप्शन मिलता है, आप देख सकते हैं विजिबिलिटी का। यहाँ आप देख सकते हैं आपकी विजिबिलिटी पब्लिक है और ये आपकी भी पब्लिक होगी, तो आपको ये पब्लिक नहीं रख के आपको यहाँ पर प्राइवेट कर देना है। चाहे आपको प्राइवेट करना है, चाहे आपको अनलिस्टेड करना है। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि आपका वीडियो जब अपलोड होगा उसके बाद आपका वीडियो पब्लिक ना जाके अनलिस्टेड या फिर प्राइवेट में रुक जाए, क्योंकि आप उसमें काफ़ी सारे चेंजेस करेंगे तब जाके आपका वीडियो पब्लिक होना चाहिए। तो ये सेटिंग करने के बाद आपको सिंपली सेव बटन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप यहाँ सेव बटन पर क्लिक करेंगे उसके बाद आपको फिर से चले आना है यूट्यूब एप्लीकेशन पर। चलिए मैं यूट्यूब एप्लीकेशन पर आ चुका हूँ। अब यहाँ पर मुझे video upload करने का तरीका आपको बताना है। तो सिंपल आपको सबसे पहले प्लस आइकन पर क्लिक करना है और आपको अपलोड ए वीडियो पर क्लिक करना है। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे उसके बाद आप देख सकते हैं, मैं यहाँ पर एक सिंपल छोटा सा कोई वीडियो ले लेता हूँ जिससे video upload करने में आसानी रहे। तो चलिए मैं यहाँ पर एक वीडियो लेता हूँ। जैसे ही आप वीडियो को सिलेक्ट करेंगे, वीडियो सिलेक्ट करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आएगा। यहाँ आपसे पूछ रहा है क्रिएट ए टाइटल, आप अपने वीडियो का टाइटल लगाइए। तो यहाँ पर काफ़ी सारे लोग टाइटल नहीं लगाते हैं और कुछ लोग लगाते भी हैं तो गलत तरीके से लगाते हैं। मैं बताता हूँ आपको टाइटल किस तरीके से लगाना है। मान लीजिए ये मेरा वीडियो है, व्यूज़ कैसे बढ़ाएँ, इस टॉपिक पर वीडियो है, आपका किसी भी टॉपिक पर हो सकता है। अब आपको क्या करना है, यहाँ पर सिंपली एक बार लिख देना है व्यूज़ कैसे बढ़ाएँ। देखिए व्यूज़ कैसे बढ़ाएँ।
बढ़ाएं। व्यूज़ कैसे बढ़ाएं मैंने लिख दिया है। उसके बाद आपको ज़्यादा कुछ नहीं लिखना है और आपको यहाँ पर देखिए विजिबिलिटी में जाना है। विजिबिलिटी में आपको प्राइवेट या फिर अनलिस्टेड रखना है। इसका आपको ध्यान देने वाली बात है। मेरा अनलिस्टेड है, आप भी अनलिस्टेड कर लेना। इसके बाद क्या करना है आपको, देखिए काफ़ी सारे लोग कंफ्यूज रहते हैं कि कुछ लोग प्राइवेट बताते हैं, कुछ लोग अनलिस्टेड बताते हैं। तो ये दोनों का एक ही काम है, सेम काम है। आप चाहे प्राइवेट रखें चाहे अनलिस्टेड रखें, कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, बस आपको पब्लिक नहीं रखना है। सिंपल क्लिक करने के बाद आपको नेक्स्ट पर क्लिक करना है और आपको देखिए ये वही यस और नो का ऑप्शन पूछ रहा है कि बच्चों के लिए वीडियो बनाते हो तो यस करो, अगर बच्चों के लिए वीडियो नहीं है तो आप नो पर क्लिक करके और यहाँ अपलोड वीडियो पर क्लिक कर दो। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे आपका video upload होना शुरू हो जाएगा। लेकिन ध्यान देने वाली बात है, अब इस वीडियो में हमें सेटिंग करनी है। सेटिंग कहाँ से करेंगे? सबसे पहले अब हमें ज़रूरत पड़ेगी YT studio application की, जो मैंने बताया था कि आपको डाउनलोड कर लेना चाहिए। इसको डाउनलोड करना है। इसमें आते हैं, यहाँ आने के बाद आपको कंटेंट पर क्लिक करना है। कंटेंट पर क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं आपका वीडियो यहाँ पर आ चुका है। अब इस वीडियो को क्लिक करना है और ऊपर पेंसिल आइकन पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे आपके सामने वीडियो एडिट का इंटरफेस खुल जाएगा। अब आपको टाइटल बनाना है अपने वीडियो का। टाइटल कैसे बनाते हैं? सबसे पहले आपको टाइटल बनाने के लिए अपने YouTube application का ही इस्तेमाल करना है। सबसे पहले हम अपने वीडियो का टाइटल यहाँ पर सर्च करेंगे, व्यूज़ कैसे बढ़ाएं। देखिए व्यूज़ कैसे बढ़ाएं, जैसे मैंने ये लिखा व्यूज़ कैसे बढ़ाएं, तो यहाँ पर थोड़ा आपको वेट करना है। तो आपके सामने बहुत सारे कीवर्ड आ जाते हैं। अब इसमें आपको देखना है सबसे ऊपर वाले 2 या 3 कीवर्ड आपको ले लेने हैं। 2 कीवर्ड ले लीजिए। 2 कीवर्ड कैसे लेंगे, देख सकते हो ये आ रहा है व्यूज़ कैसे बढ़ाएं, ये तो हम ऑलरेडी लिख चुके हैं तो इसको अब नहीं लेना है। सेकंड है व्यूज़ कैसे बढ़ाएं यूट्यूब पर 2023, मतलब सेकंड नंबर पे ये सर्च में ज़्यादा चल रहा है। तो सिंपली हमें बराबर में एक एरो का आइकन आता है, इस पर क्लिक करना है, ये कीवर्ड ऊपर आ जाएगा। इसको सिलेक्ट करके कॉपी कर सकते हो। कॉपी करने के बाद आपको इसको जाना है अपने टाइटल में और यहाँ टाइटल में एक ब्रेक लगा देना है इस तरीके से, और आपको ये टाइटल यहाँ पर पेस्ट कर देना है। ध्यान है। इसके बाद आपको ये बैक स्पेस हटा देना है। आपका टाइटल बन गया, लेकिन ये आपका सर्चेबल टाइटल बना है। अब आपको यहाँ पर एक क्लिक बेट टाइटल भी रखना है। तो इसके लिए आपको बिल्कुल स्टार्टिंग में जाना है, बिल्कुल स्टार्टिंग में, और यहाँ पर कुछ ऐसा लिख सकते हो, व्यूज़ बढ़ाने का धांसू ट्रिक, या मतलब जो है रॉकेट की तरह व्यूज़ बढ़ेगा, ये ट्रिक लगाओ। कुछ इस तरीके से आपको एक छोटा सा हिंदी में क्लिक बेट टाइटल जरूर रखना है। आगे आपका यही टाइटल रहेगा। चलिए मैं लिख देता हूँ, व्यूज़ बढ़ाओ, व्यूज़ बढ़ेगा, व्यूज़ बढ़ाओ धांसू ट्रिक। अब यहाँ से देखिए क्या होता है, ये देखिए व्यूज़ बढ़ाओ। यहाँ पर काफ़ी सारे लोग हिंदी में सर्च करते हैं तो ये सर्च में भी जाएगा। दूसरा, अगर इस चीज़ को किसी ने पढ़ लिया तो वो इस वीडियो पर क्लिक भी करेगा। साथ में आप इमोजी एक ऐड कर सकते हो, आपने बहुत सारे थंबनेल में इमोजी देखी होगी। चलिए मैं एक इमोजी फायर वाला या कोई भी चीज़ यहाँ लगा लेता हूँ। ये मैंने लगा दिया, ये बहुत अच्छा टाइटल लग रहा है, व्यूज़ बढ़ाओ धांसू ट्रिक हमारा क्लिकबेट टाइटल हो गया। आगे व्यूज़ कैसे बढ़ाएं, लोग सर्च करते हैं, सर्चेबल टाइटल हो गया। उसके आगे व्यूज़ कैसे बढ़ाएं यूट्यूब पर 2023, ये पर एक सर्चेबल टाइटल हो गया। अब हमें सबसे पहले इस पूरे टाइटल को सिलेक्ट करके कॉपी कर लेना है। ये हमारा कंप्लीट टाइटल हो गया। अब हमें जाना है डिस्क्रिप्शन के अंदर। ये डिस्क्रिप्शन में जाने के बाद आपको सबसे ऊपर अपना टाइटल पेस्ट करना है, सबसे ऊपर टाइटल लगाना है। आप भी मेरे सारे वीडियो में देख सकते हो, सबसे ऊपर मेरा टाइटल ही होता है डिस्क्रिप्शन में। इसके लिखने के बाद आपको दो बार एंटर करना है और यहाँ पर आपको your queries लिखना है। Your queries लिखने के बाद आपको एंटर करना है और यहाँ पर आपको कुछ क्वेरीज लिखनी है। क्वेरीज का मतलब है कि लोग YouTube पर क्या क्या सर्च करते हैं व्यूज़ कैसे बढ़ाएं से रिलेटेड। तो फिर से हमें YouTube पर ही चलना पड़ेगा। आप यहाँ पर देख सकते हैं, जैसे ही मैंने लिखा व्यूज़ कैसे बढ़ाएं, ठीक है। अब आप देख सकते हो बहुत सारे और कीवर्ड आ चुके हैं, व्यूज़ कैसे बढ़ाएं यूट्यूब पर, व्यूज़ कैसे बढ़ाएं यूट्यूब पर 2022, व्यूज़ कैसे बढ़ाएं शॉर्ट वीडियो, व्यूज़ कैसे बढ़ाएं 2023, व्यूज़ कैसे बढ़ाएं यूट्यूब शॉर्ट। तो आपको ये सारे कॉपी कर लेने हैं एक एक करके। सिंपल आप बराबर वाले एरो पर क्लिक करेंगे तो ये ऊपर आ जाएगा, इसको सिलेक्ट करके यहाँ से कॉपी कर लेंगे और फिर से जाके वहीं पर पेस्ट कर देंगे। ये देखिए मैंने पेस्ट कर दिया है। फिर से लेते हैं, कोई दूसरा भी ले लेते हैं, जैसे कि व्यूज़ कैसे बढ़ाएं 2023 में, मतलब लोग ये भी सर्च करते हैं व्यूज़ कैसे बढ़ाएं 2023 में। तो चलिए इसको भी हम यहाँ पर पेस्ट कर लेते हैं। ये देखिए पेस्ट कर लिया है। इस तरीके से फिर हम अगले टाइटल पर आते हैं और यहाँ पर हमें इंग्लिश में भी एक टाइटल सर्च करना है। इंग्लिश में टाइटल कैसे सर्च करेंगे, जैसे कि how to increase views, तो how to increase views लिखेंगे तो यहाँ पर अभी टाइटल आने वाले हैं बहुत सारे जो सर्चेबल कीवर्ड हैं, तो उनको भी हमें लगाना है। देखिए how to increase views on YouTube, तो सिंपल हमें इस पर एरो पे क्लिक करना है और इसको सिलेक्ट करके कॉपी कर लेना है। आपको इस तरीके से आइडिया लगाने हैं कि लोग क्या क्या सर्च कर सकते हैं, उसको आपको यूट्यूब पर सर्च करके देखना है। अब जैसे कि मुझे ऐसा लगता है कि लोग यूट्यूब पर यह भी सर्च करते होंगे कि यूट्यूब वीडियो में व्यूज़ कैसे बढ़ाएं, तो चलिए मैं एक बार सर्च करके देख लेता हूँ क्या लोग इसको सर्च करते हैं, यूट्यूब वीडियो में देखो भाई, लोग सर्च करते हैं यूट्यूब वीडियो में व्यू कैसे लाएं, तो सिंपल आपको इस पर क्लिक करना है और ये देखिए कॉपी कर लेना है। इस तरीके से आपको लगभग 20-25 कीवर्ड इस तरीके से यहाँ पर डाल देने हैं सर्च करके। इसके बाद अब आपको क्या करना है, एंटर करना है। एक बार एंटर करने के बाद में आपको हैशटैग लगाने हैं। हैशटैग कैसे लगेंगे, हैशटैग बनाएंगे और हैशटैग बनाने के बाद आपको व्यूज़ लिखना है। व्यूज़ लिखा तो अपने आप यहाँ पर बहुत सारे हैशटैग आ जाएंगे। देखिए व्यूज़ कैसे बनाएं, यूट्यूब समझ गया और इस हैशटैग पर 1,60,000 video upload हैं, तो हमें इस हैशटैग को यूज़ कर लेना चाहिए। अगला हैशटैग, जैसे कि हम अपने सिमिलर चैनल का नाम लगा सकते हैं, जैसे कि मनोज दे, तो मैंने हैशटैग लगा के मनोज दे लिख दिया, मनोज दे। और भी सिमिलर चैनल के नाम लगा सकते हो, जैसे कि हमने लगा दिया tech champion support, tech champion support. चलिए मैंने ये भी लगा दिया। इस तरीके से हमने कुछ हैशटैग लगा दिए और अपने चैनल का नाम भी हैशटैग जरूर लगा देना। चलिए मैं यहाँ पर लगा देता हूँ हैशटैग kapil bhai। अब आपको दो बार फिर से एंटर करना है। यहाँ पर आप अपने सोशल मीडिया हैंडल के लिंक दे सकते हैं और अपना नाम भी लिख सकते हैं, जैसे कि मैं लिख दिया यहाँ पर kapil bhai। यहाँ पे आगे बढ़ा दिया मैंने, आपने देखा होगा मेरे डिस्क्रिप्शन में लिखा हुआ उत्तर प्रदेश इंडिया, देखा है आपने ना। उसके बाद हम अपने इंस्टाग्राम का लिंक डाल सकते हैं, जैसे कि हमने डाल दिया https और /instagram.com/Kapil Singh, Instagram का लिंक डाल दिया। उसके बाद नीचे लिख सकते हो thanks for watching. इस तरीके से ये आपका एक परफेक्ट डिस्क्रिप्शन बन चुका है। लेकिन अगर आप चाहें तो इसमें अपने एफिलिएट के लिंक दे सकते हो, या अलावा किसी दूसरे सोशल मीडिया का लिंक, या फिर अपने टेलीग्राम ग्रुप का लिंक अगर देना चाहते हैं तो हैशटैग के नीचे जाकर आप उन्हें भी दे सकते हैं। लेकिन टाइटल के जस्ट नीचे आपको your queries रखनी है, क्योंकि ऊपर के कुछ लाइनें ही यूट्यूब के सर्च में जाती हैं, जिससे आपके ये वाले कीवर्ड से भी आपके वीडियो सर्च में जाएंगे। इसके बाद आपको क्या करना है, बैक आना है। आपका टाइटल लग गया, आपका डिस्क्रिप्शन लग गया। अब चलते हैं हम नीचे आपको मोर ऑप्शन में, ये देख सकते हो आप नीचे मोर ऑप्शन लिखा हुआ है, यहाँ आपको टैग का ऑप्शन आता है। अब टैग के लिए आपको क्या करना है, जैसे कि आपने टाइटल जो रखा है वो आपको टैग में ज़रूर डालना है। टाइटल हमने दो पार्टों में रखा है, जैसे कि व्यूज़ कैसे बढ़ाएं। तो सबसे पहले व्यूज़ कैसे बढ़ाएं लिखेंगे हम, आप ध्यान से देखते रहिए, व्यूज़ कैसे बढ़ाएं, जैसे मैं लिखता हूँ उस तरीके से आपको बता रहा हूँ। उसके बाद आपको व्यूज़ कैसे बढ़ाएं यूट्यूब, मतलब क्या लिखा था हमने, व्यूज़ कैसे बढ़ाएं यूट्यूब पर 2023, या फिर हम इसको कॉपी कर लेते हैं इस तरीके से। ये देखिए कॉपी कर लिया और वहीं टैग में गए और नीचे हमने यहाँ टैग में डाल दिया। इस तरीके से आपको टैग डालने होते हैं। फिर हमें एक और डालना है, जैसे कि how to increase views, how to increase views on YouTube ठीक है। अब इसके बाद आपको क्या करना है, इतना अपने हिसाब से लिखना है। फिर आपको YouTube पर सर्च कर लेना है व्यूज़ कैसे बढ़ाएं। अब मैं आपको दिखाता हूँ टैग लगाने का एक और सही तरीका, व्यूज़ कैसे बढ़ाएं। जैसे आप सर्च करेंगे तो यहाँ पर आपके सामने बहुत सारे वीडियो आ जाएंगे। अब आपको इनमें से एक ऐसे वीडियो को लेना है जिस वीडियो पर कम टाइम में ज़्यादा व्यूज़ आए हैं। जल्दी आप देख सकते हो यहाँ पर एक वीडियो है, देखिए एक 12 घंटे में 21,000 व्यूज़ आया है। एक वीडियो है 2 दिन में 6,000 व्यूज़ आया है। ये देख सकते हो 5 महीने में 4 लाख व्यूज़ आया है। तो ये तो पुराना हो गया। रियल टाइम में अभी मतलब जो है ये 12 घंटे में 21,000 व्यूज़ आया है। तो सिंपल हम इस वीडियो के 3 डॉट पर क्लिक करेंगे और आपको शेयर बटन पर क्लिक कर देना है। शेयर बटन पर क्लिक करने के बाद यहाँ आपको देखिए शेयर पर जाना है, मोर पर क्लिक करना है और आपके फ़ोन में एक एप्लीकेशन और इंस्टॉल करना है जिसका नाम है टैग you. Tag you मेरे फ़ोन में इंस्टॉल है, सिंपल इस पर शेयर कर देते हैं इस वीडियो के लिए और आपको चेक पर क्लिक कर देना है। यहाँ से क्या होगा, इस वीडियो में जितने भी टैग लगाए गए हैं वो सारे टैग आपको यहाँ पर आ जाएंगे इस तरीके से। अब आपको देखना है कि देखिए ये ऊपर वाला जो टैग आ रहा है ये तो आपने भी लगा दिया अपने वीडियो में, इसके बाद भी और भी बहुत सारे टैग आ रहे हैं। तो इनको मैं सिंपली सिलेक्ट करके इस तरीके से कॉपी कर लेता हूँ। ये देखिए मैंने कॉपी कर लिए हैं। कॉपी करने के बाद हम चलते हैं अपने YT studio के अंदर और यहाँ जाने के बाद इन टैग को भी इसी तरीके से यहाँ पर लगा देते हैं। देखिए व्यूज़ कैसे बढ़ाए, मैंने लगा दिया, ये देखिए। फिर दूसरा टैग लगाना है, ये देखिए दूसरा टैग भी लगा दिया इस तरीके से। फिर देखिए तीसरा टैग भी लगा दिया इस तरीके से। इस तरीके से सारे टैग आपको लगा देने हैं। टैग लगाने के बाद आपको बैक आना है। बैक आने के बाद आपको थंबनेल सेलेक्ट करना है। अब थंबनेल आपको कैसा लगाना है, सबसे पहले फिर से थंबनेल के लिए आपको YouTube पर ही जाना पड़ेगा और आप ध्यान से देखेंगे कि जो आपके सिमिलर टॉपिक पर वीडियो बनाए हुए हैं उन्होंने जो थंबनेल बनाया है <coughs> सॉरी, उस तरीके का ही आपको थंबनेल बनाना है। मतलब उससे थोड़ा और एडवांस लेवल पे आपको जाना है। जैसे उन्होंने लिखा है टेढ़े तरीके से चैनल पर काम करो, लाखों में व्यूज़ आएगा। तो आप यहाँ पर लिख सकते हो जैसे कि उंगली को टेढ़ा करो और लाखों में व्यूज़ आएगा। ठीक है, कि आप ये गलती करते हो इसलिए व्यूज़ नहीं आता है। थंबनेल का आइडिया आप मेरे चैनल से भी ले सकते हो। मैंने YouTube पर अपना वीडियो किस तरीके से अपलोड किया जिस वजह से आप इस वीडियो पर क्लिक करके आए, क्योंकि थंबनेल थोड़ा क्लिक वेट था। तो इस तरीके से आपको भी क्लिक वेट करना ज़रूरी है, क्योंकि जो आप क्लिक वेट करेंगे वही है तरीका आपके वीडियो पर व्यूज़ लाने का। तो इतना आप बैक करेंगे, लेकिन SEO भी बहुत मैटर करता है। जो मैंने आपको अभी टाइटल, टैग, डिस्क्रिप्शन लगाना बताया, ये भी आपके वीडियो पर बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ये करेंगे तो आपका वीडियो सर्च में जाएगा और सर्च में जाएगा अगर आपका थंबनेल बढ़िया है, क्लिक वेट है, तो उस पर व्यूज़ आएगा। लेकिन आपका वीडियो सर्च में तो गया लेकिन थंबनेल आपने अच्छा नहीं लगाया है तो उस पर व्यूज़ नहीं आएगा, आपका CTR down हो जाएगा। तो ये सारी चीज़ें मैटर करती हैं। आपको थंबनेल भी बहुत गजब का बनाना है। उसके बाद यहाँ पेंसिल आइकन पर क्लिक करके आप कस्टम थंबनेल पर क्लिक करके यहाँ से अपनी वीडियो पर थंबनेल भी लगा सकते हैं। तो चलिए मैं एक थंबनेल यहाँ पर लगा लेता हूँ। ये देखिए मैंने लिखा है यूट्यूब भी हैरान, यहाँ लिंक डालते ही वीडियो वायरल। आप सोचेंगे कि भाई ऐसा कौन सा तरीका है जहाँ पर लिंक डालकर ही वीडियो को वायरल किया जा सकता है। तो ये एक क्लिक बेट होते हैं। इसी तरीके से आपको वीडियो पर क्लिक बेट करना होता है व्यूज़ बढ़ाने के लिए। लेकिन अंदर भी वीडियो में आपने कुछ तरीका बताया हो, वो तरीका अच्छा होना चाहिए और सटीक होना चाहिए। तो ये क्लिक बेट आज के समय में वैलिड है, सभी करते हैं, यूट्यूब भी कहता है। तो आपको डन पर क्लिक कर देना है और सेव पर क्लिक कर देना है। अब आप देखेंगे कि आपका ये वीडियो सेव हो गया। इस तरीके से सारी सेटिंग करने के बाद जब आपका video upload हो जाएगा उसके बाद इसको आपको पब्लिक कर देना है। यहीं पेंसिल पर क्लिक करना है आपको, और पेंसिल पर क्लिक करने के बाद आपको देखिए विजिबिलिटी पर जाना है और पब्लिक पर क्लिक करके और सेव कर देना है। ये आपके video upload करने का सही तरीका है। दोस्तों उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो उसको एक लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। Kapil bhai को देखना ना भूलें।